देखिए नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है। ये आपका कल इकोनॉमिक्स का जो है सेकेंडरी वालों का पहला पेपर मैक्रो इकोनॉमिक्स का है। तो जो हम सवाल यहाँ से बोल रहे हैं वो important है, बाकी इतने ज़्यादा टॉपिक इकोनॉमिक्स में है कि गेस कर पाना किसी मतलब विशेष यूनिट का संभव नहीं है। लेकिन आप इतना ज़रूर देख के जाइएगा, बहुत मतलब कुछ उम्मीद नहीं थी कि इकोनॉमिक्स का गेस पेपर हम दे पाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं से कुछ व्यवस्था हुई है। तो पहला सवाल, राष्ट्रीय आय से आप क्या समझते हैं? राष्ट्रीय आय के मापन की विधियों का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। तो ये आपको तैयार करना है। दूसरा सवाल इसमें है, सरबंड यार इसमें क्लियर दिख भी नहीं रहा है, तथा खुली अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय लेखांकन में कैसे विभेद करते हैं, उदाहरणों की सहायता से समझाइए। तो जो हम बोल रहे हैं बस उसको आप सुनिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे सवाल दिए, लेकिन जो हम यहाँ से बोल रहे हैं वही आपके लिए important है। तो पहली यूनिट में राष्ट्रीय आय से आप क्या समझते हैं, और दूसरा जो सवाल है सरबंड तथा खुली अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय लेखांकन में कैसे विभेद करते हैं। देखिए इसमें क्लियर अल्फ़ाबेट हम समझ नहीं पा रहे हैं क्योंकि कोई और मेरे पास भेजा है। दूसरा सवाल इसमें देखिए, जो दूसरा यूनिट है आपका, इसमें आप देखेंगे कि कीन्स किस प्रकार से पूंजी की सीमांत दक्षता को निवेश का आचार मानते हैं, उपयुक्त उदाहरणों से समझाइए। ये है कि आप इसको तैयार कर लीजिएगा। और इसमें दूसरा सवाल है, प्रभावी मांग से आप क्या समझते हैं, और प्रभावी मांग से आप क्या समझते हैं, और इसमें आपको करना है सर एशियन व्यवस्था में समग्र मांग निर्धारण कारकों को समझाइए। देखिए आप अनसॉल्व से जाके मिला लीजिएगा, यूनिट सेकंड का सवाल है। और इसमें एक और सवाल आप देख लीजिएगा, what is difference between autonomous investment and induced investment, explain the determinants of investments in economy. ये प्रेरित निवेश है और एक और निवेश है, इसमें क्या अंतर है, इसी अर्थव्यवस्था में निवेश के निर्धारण कारकों को समझाइए। यूनिट तीन में आ जाइए तो आपको पहला सवाल है, व्यापार चक्रों की अवस्थाओं तथा कारणों की व्याख्या कीजिए। ये आपका है explain the phases and causes of business, ये आपका काम है साइकिल। दूसरा सवाल है इसमें आरजी डाट्रे, आरजी हॉट्रे तथा हेयर द्वारा प्रतिपादित व्यापार चक्र सिद्धांत में किस प्रकार भिन्नता है। Difference between trade cycle theory proposed by R G Hawtrey and Hare. और चौथी यूनिट में आप देखिएगा, जो चौथा लॉन्ग आपका रहने वाला है, उसमें पहला सवाल, आर्थिक विकास की किस प्रमुख समस्या को आर्थिक विकास की इस प्रमुख समस्या की व्याख्या हैरिस तथा तोडापे ने की है। उपयुक्त चित्र के माध्यम से समझाइए। ये पहला है। दूसरा इसमें है एच लिबेंस्टीन द्वारा प्रतिपादित न्यूनतम क्रांति प्रयास स्तर प्रारूप के तर्कों को समझाइए। और इसमें तीसरा सवाल एक और देख लीजिएगा, उपयुक्त चित्रों तथा उदाहरणों के साथ जनांकीय संक्रमण सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। इतना सवाल आपके लिए important है। तीन सवाल इस चौथी यूनिट में, दो सवाल तीसरी यूनिट में और तीन सवाल आपका दूसरी यूनिट में और दो सवाल आपका पहली यूनिट में। तो तीन तीन छः, छः दो आठ, दो दस सवाल आपका चारों यूनिट से आप मैंने बता दिया। आप इसको एक बार ध्यान से बैक करके सुन लीजिए। जितना सवाल मैंने बोला है उतना ही आपके लिए important है, बाकी जिसमें important important लिखा है वही आप पढ़िएगा। धन्यवाद।